तीन काम जो करते हैं, सबसे पहला क्या भैया, फोटो। फोटो में क्या करना है, डब्बा था तेरे पास, सिंपल प्लेटिनियम की वायर, वायर लगा दी तुमने। होंगे कौन इसमें, Fe2 positive होंगे, क्योंकि अभी देख अगर मैं कहूं तो Fe जो 3 पॉजिटिव है वो इलेक्ट्रॉन खाता है, वो किसमें जाता है, Fe2 positive में जाता है। और Fe2 positive electron खाता है, सॉरी निकालता है, Fe2 positive जो है, Fe2 positive क्या है, इलेक्ट्रॉन को, साला मिसप्रिंट कैसे हो रहा है देखिए, यहाँ पे Fe3 positive electron खाया, Fe2 positive में गया, Fe2 positive oxidise हुआ, Fe3 positive में गया। इसका मतलब क्या होगा, डब्बे में तो Fe plus two होगा ना, क्योंकि मैं इसको कैथोड में पढ़ रहा हूं, किसमें पढ़ रहा हूं रे, कैथोड में पढ़ रहा हूं। और क्योंकि इस Fe3 positive, क्योंकि ये क्या होगा, यहां पे जो इलेक्ट्रॉन आ रहे होंगे उनको कौन दे रहा होगा, ये Fe2 positive जो कि कहीं एनोड पे होगा, ठीक है ना। और क्योंकि मैं हाफ सेल पढ़ रहा हूं तो मैं सिर्फ और सिर्फ किसकी बात कर रहा हूं, कैथोड की बात कर रहा हूं। तो इस डब्बे में कौन होगा, Fe3 positive होगा, ये प्लेटिनियम की वायर होगी, इससे लगी हुई होगी, इसमें कोई भी एक इलेक्ट्रोलाइट की, कोई भी कोई भी इलेक्ट्रोलाइट की क्या होगी, सॉल्यूशन होगी। ठीक है, बात समझ में आई नहीं आई, बात समझ में आई नहीं आई। सिंपल ये कैथोड का फोटो हो गया, ये रिएक्शन हो गई। बात आती है फर्दर किसकी, रिप्रेजेंटेशन की। है कोई ऐसा जो मुझे बता दे रिप्रेजेंटेशन क्या होने वाली है इसकी? बताओ भाई क्या रिएक्शन होने वाली है। सिंपल सी कहानी क्या है भाई, Fe3 positive जो है वो इलेक्ट्रॉन खा रहा है, ठीक है ना, और Fe3 positive जो है वो इलेक्ट्रॉन खा रहा है तो वो किसमें जा रहा है, सिंपल सी बात है, मैं इसको फेज को अप्लाई नहीं कर सकता ना यहाँ पे, क्योंकि सेम ही फेज के हैं, तो Fe3 positive होगा, Fe2 positive होगा। अब बात आएगी किसकी, PT की। तो PT कहां लगाऊं बस इतना बता दे मुझे, PT कहां लगाऊं बस मुझे इतना बता दे, कहां लगाऊं भैया। सीधी सी बात यह है, फर्दर फिर से वही देख, डिक्रीज इन ऑक्सीडेशन स्टेट है, क्या है, रिडक्शन है। दूसरी बात मैंने बताया था कि पोजीशन ऑफ पीटी जो रहेगी वो डिसाइड करेगी क्या, तेरी प्रोसेस को, सेल रिप्रेजेंटेशन की प्रोसेस को। तो अगर मैं यहां पे देखूं, वहां पे देख, H positive वाले में जा, H positive था, किसमें जा रहा था, H2 में जा रहा था, लेकिन पीटी तो सपोर्ट कर रहा था इसको। अब सेम कहानी Fe3 positive जाता है, Fe2 positive में रहा है, लेकिन सपोर्ट कौन कर रहा है इसको अब की बार, PT salt. Simple सी कहानी थी। चार टाइप के हाफ सेल मैंने आपको पढ़ाए हैं आज, और चारों के चारों टाइप के हाफ सेल मैंने आपके सामने बिल्कुल खोल कर रख दिए हैं। अगर यहां तक कोई किसी को डाउट है तो मुझसे पूछ सकता है। नेक्स्ट देखिए, कैलोमल हाफ सेल में तब पढ़ाऊंगा जब मैं नर्स्ट पढ़ा दूंगा, ठीक है ना, क्योंकि बिना नर्स्ट के वो समझ में भी नहीं आने वाला, ठीक है ना, सिंपल सी कहानी है। तो अब हम उसकी चर्चा जब करेंगे। तो यहां पे मेरा लेक्चर का विराम होता है। अगर यहां तक किसी को डाउट है तो आप पूछ सकते हैं और आप नोट डाउन कर सकते हैं। चलिए दोस्तों, तब तक के लिए नमस्कार। कोई भी डाउट हो आप कमेंट सेक्शन में डाल सकते हैं भाई।